तो फ्रेंज आज हमारे पास है प्लेटिना 125 का इंजन तो इस इंजन में हम आपको बताएगी कि प्लेटिना 125, डिस्कावर 125 और बजाच की जो 125, 100 CC का जो इंजन आता है उसमें oil circulation कैसे होता है कहां से होके किदर तक जाता है और किदर से head टक पहुतता है तो चलो शुरू करते तो आप देख सकते हो कि मैंने यह chamber बिठा आएए खाली ऐसे ही तो यह जो जारी आता है बुल्ट के साथ। यह जो जारी रेता है वो जो हमारा ओयल रेता है उसके अंदर जो बड़ी एमरी रेती है या थोड़ा बड़ा कचरा रेता है वो साफ कर देता है वो साफ करके आप देख सकते हो कि यह अभी हम जब ओयल डालते है एक लीटर या 900 एमर तो ओयल का लेवल इधर तक रेता है इत इधर तक जारी आता हैं तो इधर से होके यह औैल पंप है है वह खृता है और पाधर आगे विल्टर वाला जो गलेरी ऊधर तो इधर से जो खीच के यह कि इस ट кадण इय। यह गलरी से होके जो अपना यह क्लच कवर है पूरा तो क्लच कवर में ग drama अगया है इधर तक पूरा यह तो यह जो इधर वूंद आया बराबर तो इधर से होके यह जो अपना ओंट वाला गए यह अब आता है तो इधर वुल भरके ओंटर होके यह जो बढ़ा वाला हुल है और फिल्टर का लाया इधर से होके इधर आता है तो ये वाला भागे वो क्रेंक में लगता है और आगे जाता है और ये वाला भागे वो हेड में लगता है तो दिखाता हूं मैं आपको तो ये जो भागे वो अपना ये इधर ऐसे बेटता है तो ये आया अपना क्रेंक के पास ये वाला तो इसकी वाज़े से अपना पूरा प्रेंग में जाता है क्रेंग से नौन रेता है को अजा सूरा गोसे मुलेशना पूरा कर लूबरीकेट करता है उसकी वज्जा दो क्ला खुनता आ आज और है क्रेंग की बात क्रेंग का पूरा आपको मैंने समझाया तो अभी हेड तक कैसे पहुचता है तो यह जो गेलरी इदर से क्रेंग तक पहुचा अभी जो आगे जो गेलरी जा रही है यह वाली गेलरी वह उधर से हेड तक जाता है बराब तो जैसे मैंने आगे बताया वैसे को आगे ले जाता है तो देख सकते हो ये वाला जो होल है अपना वो ये इधर से हो के पूरा सीधा होल है तो ये दिख रहा है आपको होल तो इधर आता है तो इधर होल आया तो ये मेच होता है सामने की साइट पर इधर होता है तो इधर आपको एक होल दीखेगा ये देखो क यह कोने में होल है दिखाता हूं में आपको यह कोने में होल है आप साथ देख सकते हो यह जो मेरा टूल जा रहे है वो कोने में होल है तो वह से ओईल आगे जाता है इधर तक ओईल आया फिर उधर से यह आगे जाके यह जो अपना पितल वाला भूंगरी रहता है यह भूंग स्टर्ट 물ора जाता है इस के ऊपर पीर फाट रहा हो फिर फीर इदर से होगे शीधह जाता है है में जाता है यह सीधा हेड में जाता है आप देख पा रहे हो फिर आगे कहां जाता है वह मैं आपको बताता हूं तो आगे जैसे मैंने आपको बताया कि ब्लॉक टक ओईल कैसे पहुच रहा था उसके बारे में मैंने पूरा आपको बताया था और हेड का ओईल कैसे पहुचता है वो बताऊंगा तो इसलिए देखो अभी इंजिन गाड़ी में लग गया है और जो अपना बॉल्ट था जहां उधर तक ओईल आता है तो अभी शुरू करते है यह हमने इधर अपना केम साप निकाल दिये है और टाइमिंग चन पकड़ लिया है हाथ में बरबत और अभी कीक मार के इधर तक ओईल कैसे आता है वो दिखाते है तो देखिए यह स्टड में उपरता कोईल आ गया है अभी हम यह स्टड को टाइट कर देगे तो अभी इसका जो बोल्ट था वो टाइट कर दिया है और इसका उपर का प्लेट हटा दिया है ताकि आप सबको हम दिखा सके कि कैसे इसका होईल उपर तक आता है तो अभी हम वापिस पहले जैसे प्रोसेस किया था ऐसे ही प्रोसेस करेंगे uscर और जाल ABOUT करेंगे आडर दिया है इसका अब्रक्षण हो गया है तो इस प्रकार से इसका पूरा टाइम लुब्रिकेशन होता है